Hello everyone, I am Surendra Mourya. आज के हमारे word की क्लास में हम एक ऐसे फंक्शन के बारे में सीखने वाले हैं, ऐसे ऑप्शन के बारे में सीखने वाले हैं जो कि आपको मदद करेगा आपके word की फाइल को प्रोटेक्ट करने में। ये फंक्शन आप, यदि आपने कोई फाइल बनाई हुई है और उस फाइल को आप चाहते हैं कि सेव, सेव आपने कर लिया हुआ है और यदि कोई उस फाइल को ओपन करता है, उसमें कोई मॉडिफिकेशन करता है, कुछ भी प्रकार के चेंजेस होते हैं आपकी फाइल में, तो ऑटोमेटिक आपको ये बताता है कि हाँ ये चेंजेस हुए हैं। आप उस चेंज को आप चाहें तो रख भी सकते हैं और चाहे तो हटा भी सकते हैं। तो ये जो फंक्शन है एक प्रकार से आप अपनी फाइल को प्रोटेक्ट करने में या फिर आपकी फाइल को आपको प्रूफ रीडिंग करानी पड़ती है। कई बार आप, आप फाइल बनाते हैं, आप के दो, दो तीन बार आप उसको प्रूफ रीड कराते हैं ना, प्रूफ रीडिंग में आपकी मदद करती है। इन सारी चीजों में ये फंक्शन आपकी मदद करेगा। ठीक है, तो आइए सीखते हैं कि क्या फंक्शन है। तो मैं बात कर रहा हूँ हमारे ये रिव्यू ऑप्शन में जो ये Track Change option आ रहा है इसके बारे में। ठीक है, ये Track Change option क्या है? ये ट्रैक चेंज अभी मैं इस ये फाइल हमारे सामने ओपन है, ठीक है, ये फाइल में यदि मैं अभी कोई चेंज कर रहा हूँ, ठीक है, अभी मैंने ट्रैक चेंज ऑन नहीं किया है, अभी मैं इसमें कोई भी एडिटिंग करूंगा, ठीक है, यहाँ पे मैं कोई भी word लिख रहा हूँ तो आप देख के नहीं बता सकते कि मैंने यहाँ पे क्या एडिटिंग कर दी। ठीक है, इसको मैं सेव कर दूंगा, ये एज इट इज सेव हो जाएगी। ठीक है, तो ये आपकी फाइल थी, मैंने ओपन करके कुछ भी चेंजेस कर दिए, आपको पता नहीं चल रहा है। बट यदि आप ये चाहते हैं कि आपकी जो फाइल है उसमें आपने सेव किया है उसमें कोई भी चेंजेस हो रहे हैं तो आपको पता, आपको पता चल जाए, ठीक है, तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ये इसको मैं पहले हटा देता हूँ। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हमें Track Change option दिया हुआ है, ठीक है, इस Track Change option को मैं ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, ये ऑन और ऑफ की तरह काम करता है, इसमें क्लिक करेंगे ये ऑन हो जाएगा और इसमें हम दोबारा क्लिक करेंगे ये ऑफ हो जाएगा। ठीक है, तो मैं इसको ऑन कर लेता हूँ, ट्रैक चेंज में जाते हैं, हम इसमें क्लिक कर लेते हैं। ठीक है, अब ट्रैक चेंज क्या हो गया, ऑन हो गया, देखिए ये हाईलाइटेड हो गया है। तो Track Change option जब ऑन हो जाता है, जब ऑन हो जाता है तो इसमें हम कोई भी चेंज करेंगे तो हमें ये हाईलाइट करके बताएगा। ठीक है, आइए चेंज करके देखते हैं। अब मैं मान लेता हूँ कि ये जो एनालाइज द मार्केट है मैं इसे डिलीट करना चाहता हूँ। ठीक है, मैं इसे हटाता हूँ, बैक स्पेस की मैं बटन दबा रहा हूँ। देखिए बैक स्पेस हम कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये अलग से हाईलाइट हो रहा है, ये यहाँ से डिलीट नहीं हो रहा, यहाँ से हट नहीं रहा है, ये हाईलाइट होता जा रहा है। ठीक है, तो ये मैंने एक चेंज किया। मान लेते हैं मैं यहाँ पे आता हूँ और मैं डिलीट करना चाहता हूँ, मैं इसे क्या करता हूँ, कीबोर्ड से मैं डिलीट की बटन दबा रहा हूँ। देखिए मैं डिलीट कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, ये रेड कलर में हाईलाइट हो रहा है, स्ट्राइक थ्रू हो रहा है। ठीक है, ये चेंज हो रहा है। मान लेते हैं मैं यहाँ पे एक बार इंटर प्रेस करता हूँ, लाइन चेंज करता हूँ, यहाँ पे मैं गया और एक बार मैंने इंटर किया। ठीक है, तो देखिए जहां पे आप इंटर कर रहे हैं ऑटोमेटिक ये बॉर्डर आपको आ रहा है। ठीक है, बॉर्डर से आपको हाईलाइट हो रहे हैं। ठीक, और भी हम किसी प्रकार के चेंज करते हैं। मान लेते हैं मैंने इसको यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ, होम में जाता हूँ, मैं यहाँ पे इसको बोल्ड कर देता हूँ। ठीक है, ये मैंने क्या कर दिया, बोल्ड कर दिया। तो देखिए जब आप बोल्ड कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक एक बलून यहाँ पे ऑटोमेटिक एक मैसेज आ रहा है, एक कमेंट आ रही है, जिसमें आप जो भी चेंज कर रहे हैं, आपने बोल्ड किया हुआ, तो देखिए फॉन्ट क्या हो गया है, बोल्ड हो गया है। ठीक है, इसे आप इटैलिक करते हैं। मान लेते हैं मैंने ये टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, इसको मैं इटैलिक करता हूँ। देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे एक कमेंट आ गया कि इसको आपने क्या किया हुआ है, इटैलिक किया हुआ है। पहले कुछ नॉर्मल था, अब ये इटैलिक हो गया है।
ठीक है, तो इस प्रकार से कोई भी फाइल में आपके चेंजेस हो रहे हैं, कुछ भी चेंज हो रहा है इसमें, तो ये आपको अलग से हाईलाइट करके बता रहा है कि आपके फाइल में ये चेंजेस हुए हैं। ठीक है, मैं ये पूरी लाइन को डिलीट करना चाहता हूँ, देखिए पूरी लाइन में हमारा क्या आ गया, ऑटोमेटिक हाईलाइट हो रही है। ठीक है, तो ये आ, आपने किसी को दिया हुआ है, आप चाहते हैं कि हाँ कोई भी गलती है तो वो उसे सुधार दे या फिर उसमें जो भी मिस्टेक है आपको पता चल जाए, बता दे, तो ट्रैक चेंज करके आप उस फाइल को <clears throat> दे सकते हैं अपने मैनेजर को या अपने पीयर को रिव्यू करने के लिए। ठीक है, अब ये फाइल जब आपके पास वापस आती है तो आपके पास दो तीन ऑप्शन है, ये आपको ये जो चेंज हुए हैं इसे आपको एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है। ठीक है, क्योंकि यदि आपने अपने मैनेजर को दिया हुआ है और मैनेजर ने आपको कुछ चीज करेक्ट करके दिया हुआ है, फिर भी ये तो उसे हाईलाइट करके दिखा रहा है, तो यदि आपको ये चेंज को एक्सेप्ट करना है, ठीक है, ये जो हाईलाइट किए हुए हैं, यदि आपको लगता है कि हाँ ये सही है, ठीक है, आपको इसको एक्सेप्ट करना है, तो यहाँ पर हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है एक्सेप्ट एंड रिजेक्ट। ठीक है, तो हम इसे कैसे यूज करेंगे, जैसे मान लेता हूँ कि एनालाइज द मार्केट है, ये सही था पहले, अब इसे किसी ने गलत कर दिया है, आप इसे एक्सेप्ट करना चाहते हैं जैसे पहले था उसे ऐसे ही रखना चाहते हैं, तो यहाँ पे जो चेंज हुआ है इसे आपको रिजेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे एनालाइज द मार्केट में जाते हैं, यहाँ पे ये रिजेक्ट दिख रहा है, हम इसमें एरो में क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमें सामने ऑप्शन आ रहा है reject and move to the next, reject change, reject all change, reject all change and stop tracking. ठीक है, ये अलग अलग ऑप्शन क्या है, रिजेक्ट एंड मूव टेक्स्ट करेंगे तो क्या होगा, ये जो ये जो चेंज हुआ है यहाँ पे, ये जो भी चेंज हुआ है चेंज रिजेक्ट हो जाएगा और वा, वापस जैसा पहला जो हमारे पहला जैसा टेक्स्ट था वैसा हो जाएगा। रिजेक्ट चेंज नॉर्मल चेंज हो जाएगा। रिजेक्ट ऑल चेंज क्या होगा, इस फाइल में जितने भी चेंज हुए हैं वो सारे एक साथ रिजेक्ट हो जाएंगे। ठीक, ये लास्ट ऑप्शन क्या है, reject all change and stop tracking. इसमें क्या होगा कि जितने भी चेंज है हमारे रिजेक्ट हो जाएंगे और जो हमारा ट्रैकिंग हमने जो ऑन किया हुआ है वो भी स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, तो मैं एक एक करके रिजेक्ट करता हूं ताकि आपको और क्लियर हो कि कैसे हम काम कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी हमारा कर्सर यहाँ पे है, मैं reject and move to next में क्लिक करता हूँ। तो इसमें जैसे ही क्लिक करते हैं, देखिए जो हमारा टेक्स्ट था पहले की तरह नॉर्मल हो गया है। ठीक है, ये भी हमारा गलत है। ठीक है, इसे मैं अगेन रिजेक्ट करता हूँ, ये भी रिजेक्ट कर लिया, इसको भी क्लिक करता हूँ, रिजेक्ट करते हैं, ये रिजेक्ट हो रहा है। मतलब देखिए आपने क्या किया है, जो भी आपकी फाइल में चेंजेस हुए हैं आपको वो एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, ये एक्सेप्ट है, बट यहाँ पे कुछ है एक्सेप्ट जैसा लग नहीं रहा है। चलिए मैं इसको एक्सेप्ट कर लूंगा, है ना, अभी मैं इसको रिजेक्ट करता हूँ, यहाँ पे जो चेंज हुआ है इसको रिजेक्ट कर लेते हैं, तो ये हमारी वापस हो गई। अब ये जो चेंज है, ठीक है, ये बोल्ड है, ठीक है, मुझे लग रहा है कि ये सही है, तो मैं इसे एक्सेप्ट कर लेता हूँ। ठीक है, तो हम एक्सेप्ट में जाएंगे, accept and move to the next. देखिए जब हम इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं तो देखिए हमारा टेक्स्ट बोल्ड ही है, जो भी चेंज हुआ है बोल्ड है, और हम आगे बढ़ गए हैं। ठीक है, इसे भी आपको इटैलिक रखना है, आपको लग रहा है कि सही है तो आप इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। ठीक है, ये एक्सेप्ट हो गया, हमारा नॉर्मल हो गया। अब यहाँ पे एक चेंज बचा हुआ है, यहाँ पे आपको एक बॉर्डर दिखा रहा है। ठीक है, यहाँ पे ये आपको लग रहा है कि गलत है, तो हम इसको क्या करेंगे, रिजेक्ट में जाएंगे, reject and move to next में क्लिक कर देंगे। ठीक है, अब देखिए जैसे ही आपके सारे चेंजेस आपने एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर लिए, अब आपके सामने एक मैसेज आ रहा है, there aren't any comment और track change in your comment in your document. मतलब अब आपके डॉक्यूमेंट में कोई भी चेंजेस या कोई भी ऐसा मॉडिफिकेशन नहीं है जो आपने नहीं देखा हुआ है। जो भी चेंजेस थे वो हाईलाइट हो गए थे, उसको वो आपको आपने पता कर लिए और उसको आपने अपने अनुसार एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर लिया हुआ है। ठीक है, इससे आप क्या कर दीजिए, ओके कर दीजिए। ठीक है, ये ओके हो गया। तो देखिए जो भी चेंजेस हुए थे हमारे फाइल में ऑटोमेटिक आपने उसे ऑटोमेटिक हाईलाइट हुआ, आपने उसे एक्सेप्ट या रिजेक्ट अपने आवश्यकता अनुसार आपने कर लिया। ठीक है, तो ये क्या देखा हमने, Trach Change देखा। इसमें एक और ऑप्शन है, जैसे मान लेता हूं कि मैं यहाँ पे लॉक ट्रैकिंग, ठीक है, मैं ये चाहता हूं कि मेरे अलावा कोई भी इस फाइल को Trach Change ना कर पाए। ठीक है, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे हमें हम Trach Change को ऑफ कर सकते हैं या फिर पासवर्ड से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है एंटर पासवर्ड। तो यदि मैं चाहता हूँ कि कोई भी Trach Change को ऑन ना कर पाए या ट्रैकिंग को कोई ऑफ ना कर पाए, तो यहाँ पे हम पासवर्ड डाल सकते हैं, पासवर्ड आपसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये क्या होगा, ट्रैकिंग इसमें ऑन या ऑफ की आपको सिर्फ आपके पास परमिशन रहेगी, आप उसे जब चाहे ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा Trach Change option. ये एक प्रोटेक्शन की तरह काम करता है, आपके फाइल को बचाता है, कोई भी चेंजेस होते हैं वो आपको हाईलाइट करके दिखाता है, आप उसे एक्सेप्ट या रिजेक्ट करके अपने फाइल या डॉक्यूमेंट को अच्छे से अपने साथ सुरक्षित रख सकते हैं। ठीक है, तो आज की हमारी क्लास में हमने सीखा Trach Change, ये हमारी फाइल को प्रोटेक्ट करने में हमारी मदद करता है। इसी प्रकार के कई सारे ऑप्शन, कई सारे फॉर फंक्शन मैंने word में, एक्सेल में, पावर पॉइंट में डिस्कस किए हुए हैं। यदि आप इस चैनल में नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो अभी आपको पसंद आ रही तो लाइक करिए, दोस्तों को भी बोलिए कि यहाँ पे आए और ये हमारे word, एक्सेल, पावर पॉइंट की क्लास में सीखें। तो ठीक है, आज की इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, bye bye all.